तो भाई तुम्हें discipline बनना है ना, ठीक है, लेकिन भाई पहले मेरे को एक बात बताओ, तुमसे ये किसने कह दिया? मतलब तुम्हारे सुबह सुबह तुम्हारे साथ कौन ऐसा कर सकता है कि भाई तुमसे स्ट्रेट मुंह के सामने ऐसा कह देता है कि भाई तुम discipline नहीं हो? किसने कहा भाई? उसका नाम तो मेरे को बताओ, कमेंट्स में लिखो या तो। तुम discipline नहीं हो भाई, तुम्हें लगता है तुम discipline नहीं हो? अच्छा ठीक है। discipline का मतलब क्या होता है? discipline का मतलब होता है रेगुलेशन, कंट्रोल या मैनेजमेंट, ठीक है। सही टाइम पे सही चीज़ करना या करना कुछ, ठीक है। क्या सही टाइम पे सही चीज़ नहीं करते तुम अपनी ज़िंदगी में? ध्यान से सोचो, डीपली सोचना, फिर मेरे को जवाब देना। कुछ चीज़ों को तुम मैनेज नहीं करते अपनी ज़िंदगी में। क्वेश्चन ये नहीं है कि तुम disciplined हो या नहीं हो, क्वेश्चन सबसे बड़ा तुम्हें ये पूछना चाहिए कि मैं कौन सी चीज़ों में disciplined हूँ, ठीक है, मैं किन चीज़ों के पीछे disciplined हूँ। क्योंकि discipline तो भाई हर इंसान होता है, हर इंसान as a human being disciplined होता है किसी ना किसी चीज़ के पीछे। तो भाई तुम किस चीज़ के पीछे disciplined हो भाई, अपने आप से पूछा है कभी भी या देखे हो? क्योंकि भाई बहुत चीज़ों को तुम मैनेजेबल वे में, कंट्रोल वे में रेगुलेट करते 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 हो अपनी ज़िंदगी में, बहुत हाई फोकस के साथ, बहुत एंथुसियाज्म, मतलब अंदर से फूट रहा है ऐसे हाई कॉन्सेंट्रेशन के साथ करते हो कुछ चीज़ें अपनी ज़िंदगी में। तो क्या तुम discipline नहीं हो? हो भाई, तुम discipline हो ना। तुम भाई जब अपना फ़ोन चेक कर रहे होते हो, रील्स देख रहे होते हो, तुम्हारा फोकस किस लेवल पे रहता है, तुम्हारा कंसंट्रेशन किस लेवल पे रहता है? तुम फोकस नहीं होते हो, तुम discipline रहे हो नहीं होते उस चीज़ के पीछे। दारू सिगरेट पीते हो भाई, discipline नहीं होते भाई, मेरे को इस चीज़ में इस मेरे को इस टाइम पे पीना है भाई, मेरे को पीना है अभी, मेरे को जाना है अभी, दुकान जाना है, सिगरेट खरीद के लाना है, discipline नहीं होते हो। लड़की बुला ले भाई, क्या करते हो तब? लड़की के पीछे पाई पाई करके नहीं भागते हो? discipline नहीं हो तुम जिंदगी में। क्या मजाक कर रहे हो इधर? जब उल्टा सीधा खाते हो, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक्स ये सब खाते हो, तब discipline नहीं होते हो तुम। discipline के साथ ही खाते हो ना, मेरे को खाना है, मेरे को खाना है, कभी भी रेजिस्ट करते हो कि मेरे को नहीं खाना है, मेरे को नहीं खाना चाहिए, मैं नहीं खाने वाला हूँ, मेरे को अच्छा नहीं लग रहा खाने में, कभी भी ये करते हो? इसका मतलब तुम उस चीज़ के पीछे disciplined हो भाई, सिंपल और क्लियर। तुम disciplined हो ऐसी चीज़ों के पीछे जो कि तुम्हें शायद अंदर ही अंदर रियलाइज हो रहा है कि तुम्हें अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तुम्हें फील गुड दे रहा है, बहुत ज़्यादा डोपामिन रिलीज हो रहा है अंदर, लेकिन तुम्हारे लिए वो चीज़ अच्छे नहीं है। अब बीच में एक लाइन ड्रॉ करो, दोनों चीज़ों के बीच में डिफरेंस को समझो। सबसे पहले तुम्हें पर्सपेक्टिव चेंज करना होगा, तुम्हें समझना होगा। समझ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी चीज़ को या किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए या अपने आप को चेंज करने के लिए तुम्हें चीज़ों को समझना होगा। अगर समझ जाते हो तुम एक्शंस लेना स्टार्ट कर देते हो। समझना क्या है, कौन सी वैसी चीज़ें हैं जो कि तुम्हें अच्छे लगते हैं और कौन से वैसी चीज़ें हैं जो कि तुम्हारे लिए अच्छे हैं। दोनों के बीच में ह्यूज डिफरेंस होता है, जो तुम्हें अच्छे लगते हैं और जो तुम्हारे लिए अच्छे हैं। समझ रहे हो? जिन चीज़ों के पीछे आज तुम disciplined हो, तुम्हें पता चल चुका है, तुम्हें रियलाइज़ हो चुका है कि भाई वो चीज़ें मेरे लिए अच्छी नहीं है, बाद में वो चीज़ मेरे को कोई बेनिफिट नहीं देने वाले, वो यूज़फुल चीज़ें नहीं है, इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, मेरे सर्वाइवल के ऊपर क्वेश्चन नहीं होगा, कोई भी असर नहीं पड़ेगा मेरे सर्वाइवल के ऊपर अगर मैं उन चीज़ों को ना भी करता हूँ, चल जाएगा discipline के साथ।
लेकिन भाई अगर मैं इन चीज़ों को मिस कर देता हूँ बाद में मेरे को भाई भुगतना पड़ सकता है। ये तुम्हें समझ में भी आ गया, इसका मतलब भी तुम्हारा इंटेलिजेंस थोड़ा बहुत काम कर रहा है, उसको थोड़ा सा और काम पे लगाओ, थोड़ा सा और ज़्यादा सोचो, एक बाउंड्री ड्रॉ करो। मैंने कहा ना, सोचो, रियलाइज़ करो, समझो चीज़ों को कि इन सब चीज़ों के पीछे अगर मैं भागता हूँ ये लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स दे सकते हैं मेरे को, ये मेरे लिए अच्छे हैं, मेरे हेल्थ के लिए अच्छे हैं, मेरे सर्वाइवल के लिए अच्छा है, मेरे पर्सनैलिटी के लिए, मेरे फ्यूचर के रेप्यूटेशन के लिए, इंप्रेशन के लिए अच्छा है। ये चीज़ है। अगर मैं इन पे फोकस करता हूँ discipline के साथ, अगर मैं इन पे फोकस कर रहा हूँ तो मैं कहीं ना कहीं ये गलत चीज़ कर रहा हूँ, ये तुम्हें रियलाइजेशन हो चुका है। तो देखो भाई, इस चीज़ को सॉल्व करो, थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट करो, स्टार्ट स्मॉल। ऐसा करो, तुम्हें सबसे पहले ये चीज़ करना होगा, जो भी चीज़ें तुम्हें अच्छे लगते हैं और जो भी चीज़ तुम्हारे लिए अच्छे हैं उनको एक कर दो। एक करने का मतलब क्या, यही तो फंडा है भाई। मतलब जो भी चीज़ तुम कर रहे हो वो तुम्हारे लिए भी अच्छे हैं और तुम्हें अच्छा लग भी रहा है, तुम्हें अच्छा भी लग रहा है, तुम उसके ऊपर काम करना भी तुम्हें पसंद आ रहा है भाई। इससे क्या होगा, तुम मोटिवेटेड रहोगे उस चीज़ के पीछे भाई, तुम मोटिवेटेड हो, मैं करूँगा, ठीक है, मेरे को अच्छा लगता है, क्योंकि तुम समझ रहे हो, तुम्हें बहुत अच्छी तरीके से क्रिस्टल क्लियर हो हो गया है तुम्हारे दिमाग के अंदर कि भाई ये मेरे लिए अच्छे हैं, अगर मैं इनको करता हूँ मेरे को खुश होना चाहिए, मेरे को और भी प्राउड फील करना चाहिए कि मैं इन सब चीज़ों के पीछे भाग रहा हूँ, मेरे बेनिफिट्स हो रहे हैं, मेरे फ्यूचर के मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं फ्यूचर का इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ अभी से, ठीक है। ये एक तरह का इन्वेस्टमेंट है भाई, मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी के ऊपर, मैं अभी अपने चीज़ों के ऊपर काम कर रहा हूँ, ऐसी चीज़ों के ऊपर जो कि मेरे लिए अच्छे हैं, लेकिन मुझे अच्छे भी लग रहे हैं, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे को, और तुम्हें अच्छा लगना भी चाहिए, तभी उसको रियल discipline कहा जाता है। जिस discipline के बारे में तुम बात कर रहे हो ना, ये होता है वो discipline. जो भी चीज़ें तुम्हें ख़राब लगती है, जो भी चीज़ें तुम्हें अनकंफर्टेबल लगती है, उनको कंफर्टेबल बनाओ, उनको अच्छा लग लगवाओ, ठीक है। मेरे को अच्छा लगना चाहिए उन चीज़ों को करने के समय, क्योंकि हर वक्त अपने आप को ये याद दिलाते रहो कि भाई ये चीज़ मेरे लिए अच्छे हैं, अगर मैं उनको कर रहा हूँ तो मेरे लिए बहुत अच्छा है, ये मेरे ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छा है, मेरे को ये फ्यूचर प्रॉमिसिंग चीज़ें हैं। बस इतना सोचो, अपने सोचो सोचो सोचो, अपने दिमाग के ऊपर काम करो, तभी भाई तुम्हें ये रियलाइजेशन होगा, ये अंडरस्टैंडिंग होगा कि क्यों ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्यों मेरे को इन सब चीज़ों के ऊपर काम करना चाहिए, ठीक है, ताकि मेरे को फ्यूचर में बेनिफिट्स मिल पाए, ठीक है। ये हेल्पफुल चीज़ें हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये यूज़फुल चीज़ें हैं। और तुम्हारा कोई प्रॉब्लम है मेरे को इंस्टाग्राम पे भेजो या तो यूट्यूब के कमेंट्स में लिख सकते हो, मैं उसके बारे में वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और भाई ऐसी और भी चीज़ों के बारे में पढ़ना चाहते हो, discipline के बारे में भी अगर पढ़ना चाहते हो, बहुत चैप्टर्स है भाई मेरे बुक में, ठीक है, certain things in an uncertain life, जाओ अमेज़न का लिंक डिस्क्रिप्शन में तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है, इसको चेकआउट करो, खरीदने का मन करे तो खरीद लो, एक बुक की बात है भाई, बुक पढ़ना कोई खराब हैबिट नहीं है, ठीक है, बुक से ही स्टार्ट करो। चलो तुम्हारा हैबिट्स, अच्छे हैबिट्स, अच्छी चीज़ों में discipline रखना स्टार्ट कर दो एक बुक से। मेरा बुक उठा लो, खरीद लो, ज़्यादा पैसे की बात नहीं है, ठीक है, खरीद खरीद के पढ़ना स्टार्ट कर दो, बस तुम पढ़ना स्टार्ट कर दो, ऑटोमेटिकली देखना तुम बहुत चीज़ों में धीरे धीरे discipline हो जाओगे, क्योंकि तुम्हारा एक रूटीन बन जाएगा, तुम एक मतलब हैबिट क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। ये तुम्हें तुम्हारे दिमाग के अंदर एक sense of satisfaction, self sense of achievement देगा, तभी तुम इस चीज़ को शुरू कर सकते हो। स्टार्ट स्मॉल, ठीक है, चलो बाय।